अवैध देसी कट्टा से लेकर अवैध मिनीगन फैक्ट्री के लिए इन दिनों मुंगेर को जाना जाता है। पर मुंगेर की पहचान किसी जमाने में सिगरेट फैक्ट्री और बन्दूक कारखाना की वजह से था। पर जब बिहार में उद्योग बदहाली के तरफ गए तो बन्दूक फैक्ट्री के कारीगर बेकार होते गए और देखते ही देखते मुंगेर में अवैध हथियार बनाने का काम शुरू हो गया, जो कि अब अपराधियों से लेकर आतंकियों तक हथियार की सप्लाई करने लगा। मुंगेर का बन्दूक कारखाना से निर्मित गन के खरीदार कम हो गए और सरकार और सेना का आर्डर मिलना बंद हो गया तो यहाँ के बेकाम बन्दूक के कारीगरों ने बन्दूक कारखाना के समानांतर अवैध मिनीगन फैक्ट्री का बीजारोपण कर दिया, जो अब सरकार के कानून व्यवस्था के लिए खतरनाक हो गया है। किसी जमाने में मुंगेर की पहचान आईटीसी की टोबैको कंपनी, बन्दूक कारखाना, जमालपुर रेल कारखाना के अलावे बरियारपुर के खादी ग्रामोद्योग और धरहरा के कंबल उद्योग था, जो धीरे धीरे देसी कट्टा, पिस्टल, देसी नाइन एम एम जैसे हथियार के निर्माण के कारण बदनाम हो गया। दरअसल मुंगेर में बंदूक बनाने की नींव राजा मीर कासिम ने आज़ादी की लड़ाई में अंग्रेजों से लोहा लेने के लिए किला परिसर के अंदर फैक्ट्री बनाया था। आज़ादी के बाद भारत सरकार ने किला परिसर स्थित योग आश्रम के बगल में 36 छोटी बड़ी बंदूक निर्माण इकाइयों को एक साथ जोड़कर मुंगेर बंदूक निर्माण कंपनी की स्थापना की थी और तब से यहाँ बंदूक कारखाना चलता रहा। समय के साथ साथ इस कारखाने की तस्वीर नहीं बदली। अब मुंगेर की छवि एक बार फिर से बदलने की तैयारी की जा रही है। बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन जब मुंगेर के ऐतिहासिक बंदूक कारखाना पहुंचे तो कारखाना चलाने वाले व्यवसायियों में थोड़ी उम्मीद की किरण जगी है। मंत्री शाहनवाज हुसैन को जब गन फैक्ट्री के संचालकों ने यहां बने नया बंदूक पंप एक्शन गन दिखाया तो शाहनवाज दंग रह गए। यहां के बंदूक निर्माता BSA corporation, royal arms company, Baidyanath arms company समेत सैंतीस कंपनियों के संचालकों ने अपनी समस्या बताई और बंदूक कंपनी के लिए नए बंदूक को मंत्री को दिखाते हुए कहा कि सरकार लाइसेंस जारी करे तो पंप एक्शन गन का डिमांड बढ़ने लगेगा। मुंगेर में बंदूक बन तो रहे हैं, पर गन के रजिस्टर्ड विक्रेता उनसे तैयार बंदूक नहीं खरीद रहे। वजह प्रशासन द्वारा बंदूक के लिए लाइसेंस जारी नहीं करना है।
2004 के बाद से गन फैक्ट्री से विदेशों में निर्यात भी बंद है। मुंगेर में बंदूक बन तो रहे हैं, पर गन के रजिस्टर्ड विक्रेता उनसे तैयार बंदूक नहीं खरीद रहे। वजह प्रशासन द्वारा बंदूक के लिए लाइसेंस नहीं देना है। 2004 के बाद से गन फैक्ट्री से विदेशों में निर्यात भी बंद है। संचालकों ने कहा कि डिफेंस मंत्रालय से ऑर्डर मिले तो मुंगेर में अत्याधुनिक हथियार वे बना सकते हैं और मंत्री को कहना भी पड़ा कि यहाँ के कारीगर कुशल हैं और उनका बनाया बंदूक उम्दा है।
ये बहुत अच्छा बनाया है इन्होंने और इसको मैंने देखा है कि बिहार के मुंगेर के कारीगरों के हाथ में कितना जादू है और ये उसका उपयोग जो है वो मूर्छित करने वाली ये गन है, तो इसका उपयोग हो सकता है। और कैसे इस इंडस्ट्री को बचाया जाए, इसको मैं खुद अपनी आंखों से देखना चाहता था। इंडस्ट्री है, पूरा पुलिस के देखरेख में यहाँ काम होता है और यहाँ पर मुंगेर में तो सैकड़ों साल से ये काम हो रहा है, हंड्रेड ईयर हुआ है और इस इंडस्ट्री को मरने नहीं देना है, इस इंडस्ट्री को मदद करनी है। इसके लिए मैं आज ख़ास तौर पर ये विज़िट करने आया हूँ।
बहुत ही ज़्यादा उम्मीद है कि इनका पीछे का परफॉर्मेंस हम लोगों ने देखा है और इनसे बहुत ज़्यादा उम्मीद रखते हैं कि हम लोगों को इनसे काफ़ी मदद मिलेगी। अब इन्होंने बुलाया है हमको पटना, हम लोग सब पटना जा कर के इनके साथ मिल कर के विशेष अब वहाँ क्या होता है इसके बाद मैं आगे आपको मिलकर फिर बताऊँगा। ये पंप एक्शन गन को डेवलप किया है और इस गन का बहुत ही फ़ायदा है, जो कि आपको सिक्योरिटी गार्ड के लिए, स्वयं सुरक्षा के लिए, जितने लोग हैं डोमेस्टिक यूज में ये बहुत ही ज़्यादा ये प्रॉफिटेड बोर नहीं, बोर नहीं है, ये बोर
व्यापार सुरक्षा
ये हर बैंक के गार्ड को दे सकते।
बिल्कुल पब्लिक में, पब्लिक में ये इसको यूज किया जा सकता है।
बहरहाल मुंगेर को बदनामी से उबारने के लिए सरकार को आगे आना होगा और अवैध मिनीगन फैक्ट्री चलाने वाले कारीगर को वैध हथियार बनाने के लिए काम देना होगा, तो मुंगेर एक बार फिर अपनी कारीगरी का झंडा बुलंद कर सकता है। खुलासा के लिए मुंगेर से अतहर खान की ये खास रिपोर्ट।